लेटेस्ट ट्रिक वीडियो देखने के लिए technical mithlesh को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को दबा दे जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले।
नमस्ते दोस्तों, मैं mithlesh कुमार अपने YouTube channel technical mithlesh में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा mi pay के बारे में कि आप इस ऐप का किस प्रकार इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में आपको इसी बात की जानकारी दूंगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने जो है mi pay को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर रखा है। तो आपको करना क्या है, जैसे आप इसे ओपन करेंगे, इस ऐप का लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप इसे वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप इसे ओपन करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है ट्रांसफ़र, रिक्वेस्ट, स्कैन पे। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको पहले जो है अपने बैंक को इसमें लिंक करना है। तो लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो उसके बाद होगा क्या, जिस आप जिस अकाउंट से आपने इसे लिंक कर रखा है, जैसे कि मतलब आपका जो नंबर बैंक में लिंक, लिंक है उस सिम को आपको सिलेक्ट करना है। जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको लिंक करने का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है mobile, water, electric electricity, gas, DTH, landline, broadband. तो मोबाइल में तो आप सभी कंपनी के मोबाइल रिचार्ज यहाँ से कर सकते हैं जो आपके डायरेक्ट अकाउंट से कट जाएंगे। उसके बाद दोस्तों वाटर बिल भी पेमेंट कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक बिल पेमेंट कर सकते हैं और गैस बिल भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों उसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल मिलता है नीचे आपके आ, लेफ़्ट साइड में आपका ऑप्शन मिलता है माई प्रोफाइल। आप जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो आपका जो भी एम मतलब कि आप इस पर एम आई अकाउंट को लॉगिन करना होगा। आप एम आई अकाउंट को जैसे लॉगिन करेंगे तो आपका अकाउंट जो है यहाँ पे आपको शो कर देगा। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं बैंक्स, आप इस पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करने के बाद आपका जो भी आपका लिंक है, सिम नंबर, जो भी आपका फ़ोन नंबर, मोबाइल नंबर जो भी लिंक है आपके बैंक में, उस सिम को सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद जो है आपका भीम U P I I D तैयार हो जाएगा। यहाँ से आप अपने सारे ट्रांजेक्शन चेक कर सकते हैं, जो पेंडिंग में है वो भी चेक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिलता है क्यू आर एल कोड। तो अगर आप पेमेंट के लिए क्यू आर एल कोड चाहिए तो आपको पहले इसमें अपने अकाउंट को लिंक करना होगा। उसके बाद जो है आपको क्यू आर एल कोड मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप इसका यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारे इस वीडियो की जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आपके मन में किसी भी प्रकार का सवाल हो तो हमारे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कहें। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel technical mithlesh पे नए हैं तो हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को दबा दे जिससे कि आपको हमारे नए नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले। Thank you for watching.